दोस्तो हर सिंगार का ये वही पोधा है इस पोधे की आज से ठीक 11 दिन पहले आप लोगों के साथ मैंने एक वीडियो शेयर की थी उस वीडियो में इस पोधे की केर के बारे में बातचीत की थी और इस पोधे के उपर कुछ काम हमने किये थे साथ में इस पोधे को उस समय कुछ फटलाइजर भी हमने दिये थे उसी का ये रिजल्ट है उसी की अपडेट है आप लोग देखे 11 दिन बात ये जो पोधा है पूरे अच्छे तरीके से कलियों से भर गया है एक भी ब्रांच ऐसी नहीं बची है जिस ब्रांच पर कलिया नही हो जाती है तो इस पोधे के ऊपर एक बहुत बड़ी समस्या ये आती है कि इस पोधे की जो कलिया है कई बार पूरे अच्छे तरीके से खिल नहीं पाती यानि कि कुछ कलिया तो खिल जाती है लेकिन कुछ कलिया देखे इस तरीके से इसकी पीली होकर के गिर जाती है या फ कुछ बातों का ध्यान रखना होगा तो आज किस वीडियो में कुछ पॉइंट आप लोगों को मैं ऐसे बताऊंगी इन बातों का अगर आपने ध्यान रख लिया तो आपके पौधे की जो कलियां है वो पीली होकर के नहीं गिरेंगी और पौधा जो है पूरे अच्छे तरीक कलियों से भर गया है जैसे कि मेरा पौधा चारो तरफ से कलियों से भरा हुआ है तो ऐसी कंडिशन में आपको अपने पौधे को उठा करके कहीं ऐसी जगह रखना है जहां इस पौधे के उपर सुवे की दो से ढ़ाई या जादे से जादे तीन घंटे की धूप इस पौध को रख रहे हैं जहां साम को इसके उपर धूप आती है साम को भी दो घंटे की धूप इस पौधे को मिलनी चाहिए क्योंकि इस समय धूप बहुत तेज निकल रही है तो कई बात तेज धूप की बज़े से भी कलियां जो है पीली हो करके गिर जाती है तो इस बात का विशे मैं पौधे की जो गिली है तो हमेशा इस कंडीISHन में अपने पौधे की मिठी को版 में बात करते हैं थरड़ पौइंट तो देख है जैसे फूलों में खुष्बवी अच्छी आ है उसके लिए इस समय हमें अपने पौधे को फलाइजर देना है तो वो फलाइजर हमें लिक्ड बना करके देना है थूब कि कलिया जब बन जाती है थो एसी कंडिशन में हमें अपने पौधे को कोई भी शोलीट खाद नहीं देनी होती तो उसके लिए देखें यहाँ पर हमने एक लिटर पानी में दो केले के छिलकों को मिलाया है केले के छिलकों में पोटेसियम बहुत अच्छी मातरा में मिल जाता है ये बात तो सभी लोग जानते ही है दूसरी चीज एक चमच हमने बेसन और आदा छोटी चमच हल्दी पाड़ो को लिया है अब बेसन को हमने यहाँ पर इसली लिया है क्यूंकि देखें बेसन की जो तासीर होती है इसका जो नेचर होता है ये ठंडा होता है और भी बहुत सारे इसमें पोशकतत पाए जाते हैं जो कि पोधे की ग्रोथ के लिए पोधो में जो कलिया बन रही है उनको खिलाने में काफी हल्प करेगा एक और चीज यहाँ पर हम डाल लेंगे देखें आदा छोटी चम्माच फ्रेश चाय पत्ती को लिया है चाय की पत्ती में देखें ये पोधो की जड़ों में जा करके पोधों को निटिशन पोजाती है यानि कि जो भी खाद हम पोधों में डालते हैं उसको एब्जोर्ब क जैसे कि मैंने कहा इसकी तासी ठंडी होती है तो यहाँ पर हमने ये दो मुठी ली है एक लिटर पानी में लेकिन इसकी जगार आप गोवर की खात या लीप कमपोर्ट ले रहे हैं तो इसको एक मुठी ले लीजी और इन सारी चीजों को इस तरीके से मिला करके इसको 24 में हलका सा उपर से ढख करके रख देना है 24 घंटे के बाद ये जो फटलाजर है कुछ इस तरीके से बन करके तयार हो जाएगा अब बात करते हैं कि इसको पोधों में डालना किस तरीके से है तो देखिए इसको डेरेक्ट हमें पोधों में नहीं डालना है इसको पानी में डेलूट करके हमें देना है क्योंकि यह जो फटलाइजर है पावर्खुल बन करके तयार हुआ है और इस समय जैसे कलियां बन रही है तो कोई भी हैवी केमिकल या फिर हैवी फटलाइजर हमें पोधे में नहीं डालना है तो उसके लिए देखिए सबसे पहले इसको किसी भी कपड़े वगारे से आप लोग इस तरीकी से चान लीजे बिना चाने भी पोधों में यह नहीं डालना है यानि कि इसका कोई भी सावुत टुगडा केले का या फिर गोबा डिरेक्ट मिट्टी में नहीं जाना चाहिए इस समय तो देखिए जैसे कि यह लगवाग एक लिट कि कोई भी खाट डालने से पहले मिट्टी की उपर से हलकेल किसी गुड़ाई कर लेनी चाहिए लेकिन अगर पोधे में कल्या बनना शुरू हो गई है तो ऐसी कंडिशन में मिट्टी को उपर से बिलकोई भी डिस्टरब नहीं करना है यानि कि उपर से गुड़ाई नहीं क ये cutting ग्रो हो गई हैं तो इनको में भी हम डाल देंगे और आपके जितने भी flowering plant है मिजे किसी का comment आता कि हमारे टिकोमा में flowering नहीं हो रही है तो उनमें भी देखे एक एक डेटेar लिटर इस तरीके से week में एक बार डालते रहो गे तो आपके पोधे में फ्लावरी होना शुरू हो जाएगी अब देखे ये जो वचा हुआ था उसमें भी हम एक लिटर पानी डाल करके इसको फिर से उठा करके रख देंगे दुवारा जब इसको हम पोधों में डालेंगे तो इसमें पानी की जो क्वांटिटी है तो जैसे एक हिस्सा य पोधे की उपर से कोई भी पिंचिंग या फिर सोप पो नहीं या हार्ट पो नहीं यानि कि इस समें किसी भी तरह की कोई कटाई चटाई पोधे की उपर से नहीं करनी है पोधा जिस कंडिशन में जैसा है वैसे ही पोधे को रहने दिना है देखे उपर से पिंचिंग या निकल करके आएगी अगर उसको आप वहां से कट कर दोगे तो पौधा नहीं ब्रांचों को निकानने में अपनी पूरी एनरजी लगा देगा तो आपके पौधे को पर कलिया नहीं बनेंगी फूल नहीं आएंगे लेकिन पौधे को कलियों और फूलों पर लाने के लिए आप सबसे पहली चीज जो यहाँ पर हमने ली है वो है दो मुठी नीम खली ली है यह मेरा पोधा 12 इंच के पोट में लगा हुआ है उसके इसाफ से ले रही हूँ अगर आपका पोधा 10 इंच के पोट में लगा हुआ है छोटा है तो फिर इसकी मातरा आप आधी कर दीजिए कुछ लोग यहाँ पर यह कहेंगे कि इन सूके है केले के छिलकों को ऐसे ही इसकी मिट्टी में हम दवा दें तो देखे इस समय इन छिलकों को इस तरीके से इसकी मिट्टी में नहीं दवाना है कोई और सीजन होता तब तो सूके है छिलके या फिर कच्छे छिलके भी हम तो इससे फंगस लगने के चांस रहेंगे दूसरी वात देखें यह जो केले के छिलके हैं डीकंपोस्ट होने में थोड़ा टाइम ले लेते हैं तो इतने यह फ्लाबरिंग पर आएगा तो इसलिए यह लेट हो जाएगा तो इसलिए या तो इनको आप लोग पाउडर बना कर क्या आपके पास सूखे हैं केले के छिलके हैं तब डाल दीजी या फिर आप इनको एक रात के लिए पानी में विगो करके वीक में एक बार पोदे को देते रहें तब पोदे के उपर असर होगा लेकिन देखे इस समय पोदे से अगर आपको अच्छे फोल लेने हैं तो यह लेकिन इन दो चीजों को पोदे में गुडाई करके देखे इस तरीके से साइडो साइडो से जरूर डाल दीजी इसको डालने के बाद देखे यह जो मिट्टी हमने निकाली थी अगर नहीं नहीं है तो जो मिट्टी हमने निकाली थी उसी से इस फटलाजर को कवर कर दीजी fertilizer को डालने की तुरंद बात पोधे को पानी देंगे पानी आपको कम देना है इतना देना है port के drainage जोल से नीचे से पानी नहीं निकलना चाहिए अगर नीचे से पानी निकल गया तो जितने भी nutrition पोधे को आज हमने दीए है वो सभी पानी के जरी नीचे से निकल जाएंगे तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है बात इसकी संलाइट की तो देखे इस समय पोध्य को जितनी जादा से जादा संलाइट मिलेगी यानि की कम से कम चार गंटे की दूप तो इसको मिलनी ही चाहिए तब ये पोधा अच्छे से फ्लावरिंग करेगा अगर आपके या दूप अच्छे से नहीं आती है फिर ये फूल नहीं देगा